Hello student, Chawda sir lecture के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। हम गणित कक्षा दसवीं के प्रश्न बैंक के ऑब्जेक्टिव के वीडियो लगातार आप लोगों को प्रोवाइड कर रहे हैं। हमने चार चैप्टर तक आप लोगों को इसके पहले के वीडियो प्रोवाइड करे हैं। हम पांचवा अध्याय समांतर श्रेणी का ऑब्जेक्टिव आप लोगों को इस वीडियो में बताएँगे। बिना देर करे हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। उसके पहले अगर आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वैसे तो मुझे लगता है कि कर लिया होगा, अगर नहीं कर लिया है तो जल्दी से कर लो, अभी तो सारे विषयों के ऑब्जेक्टिव आने हैं, इसलिए फटाफट आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को क्लिक कर दीजिए, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। और अगर आपको अगर ये वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए, उन्हें भी कीजिए कि chawda sir Lecture के यूट्यूब चैनल पे गणित सहित सभी विषयों का मटेरियल मिलने वाला है। इसलिए दसवीं के अगर प्रतिशत अच्छे बनाना है तो मुझसे आप लगातार जुड़े रहिए। आइए शुरुआत करते हैं अध्याय पांच समांतर श्रेणी के ऑब्जेक्टिव की। अध्याय पांच में भी दो ऑब्जेक्टिव आने वाले हैं आप लोगों को, एक दो अंक का क्वेश्चन और एक तीन अंक का प्रश्न आने वाला है। देखिए दो अंक और तीन अंक के लिए हम बाद में वीडियो बनाएँगे, अभी हम प्रश्न बैंक के ऑब्जेक्टिव पे फोकस कर रहे हैं। विशेष बात ध्यान रखना आप लोग, इस वर्ष 2021-22 में अस्सी प्रतिशत अंक, सॉरी चालीस प्रतिशत अंक मतलब बत्तीस नंबर के ऑब्जेक्टिव आते हैं, आएँगे, और पास होने के लिए सत्ताईस अंक ही चाहिए, इसलिए हमारा को फोकस ज्यादा काय पे करना है, बहुविकल्पी प्रश्नों पर, ऑब्जेक्टिव पर, खाली स्थान पर, इन पे ज्यादा फोकस करना है। सभी बच्चों से मेरा विशेष निवेदन है, कोविड काल के दौरान पढ़ाइयां बहुत कम हो पाती है और उसको देखते हुए गवर्नमेंट ने निर्णय लिया है कि चालीस प्रतिशत ऑब्जेक्टिव आप लोगों को इस साल से मिलेंगे, मतलब बत्तीस नंबर के ऑब्जेक्टिव आपके पेपर में आएँगे, अस्सी नंबर का पेपर होगा। मेरी पूरी कोशिश है कि आपको प्रश्न बैंक के सारे चैप्टर को, सभी चीजों को मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवाऊं। तो शुरू करते हैं हम। पहला ऑब्जेक्टिव है एक समांतर श्रेणी का प्रथम पद और सर्वांतर बताना है। देखिए प्रथम पद तो हमको यहीं दिखता है, ये तीन बटे दो ये प्रथम पद है और सभी में तीन बटे दो इन्होंने दे रखा है, ये गलत है क्योंकि इसमें तीन बटे दो माइनस का है, इसमें भी तीन बटे दो माइनस का है, मतलब ये दो उत्तर तो नहीं हो सकते। अब उत्तर या तो ये होगा या आखिरी वाला होगा। तो तीन बटे दो तो है ही सही प्रथम पद। अब सर्वांतर कैसे निकालते हैं, तो सर्वांतर निकालने का तरीका होता है, सर्वांतर निकालते हैं द्वितीय पद में से पहला पद घटा देते हैं, मतलब एक बटे दो में से तीन बटे दो घटा देंगे तो कितना जाएगा दो, यह जाएगा माइनस दो बटे दो, मतलब हमारा सर्वांतर जो होगा डी होगा वो कितना होगा माइनस का एक, मतलब हमारा ऑब्जेक्टिव कौन सा सही है, पहले वाला सही है। दूसरा उसने पूछा तीसवा पद, तीसवा पद क्या होगा। देखिए आसानी से तीसवा पद नहीं निकलने वाला है। तीसवा पद के लिए हमको चाहिए ए और डी, तो ए तो हमको दिख रहा है दस, ए तो हमको दिख रहा है दस, तो ए तो लिख लेते हैं हम दस, और डी क्या होता है, डी होता है दूसरे में से पहला घटा देते हैं, मतलब सात में से दस घटा देते हैं, तो कितना बचेगा, दस में से सात घटाए, सात में से दस घटाएँगे तो माइनस का तीन। अब आपका ए और डी आ गया। अब एक बहुत शॉर्टकट फॉर्मूला है, तीसवा पद निकालना है, ए प्लस उनतीस डी कर लो, ए प्लस उनतीस डी मतलब ए दस, उनतीस और तीन का गुणा कर दीजिए, वो भी माइनस वाला। नौ तिया सत्तावीस, बचेगा दो, तीन दूना छह और दो आठ, माइनस का एटी सेवन में से टेन माइनस हो जाएगा तो आपका बचेगा माइनस का सेवेंटी सेवन तो इसका आंसर कितना होगा? माइनस सेवेंटी सेवन होगा। इससे सरल तरीके से कोई नहीं बता सकता बेटा इनको। बिल्कुल चैनल फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए आप लोग अगर लाइक नहीं कराए तो। इसका आंसर आएगा माइनस सेवेंटी सेवन। इसके बाद है माइनस तीन, माइनस एक बटे दो और दो का ग्यारहवा पद। ग्यारहवा पद मतलब ए प्लस टेन डी। ग्यारहवा पद निकालना है, प्रथम पद उनने दे रखा है ए बराबर हमको माइनस तीन और द्वितीय पद और सर्वांतर होगा माइनस एक बटे दो, डी होगा माइनस एक बटे दो माइनस माइनस तीन, तो हमारा डी हो जाएगा माइनस दो एकम दो, तीन दूना छह, छह बटे दो, डी आ जाएगा पांच बटे दो, ये तो डी आ गया। और आपको निकालना कौन सा पद है, हमको पद निकालना है ग्यारहवा, तो ग्यारहवा पद क्या होता है, ग्यारहवा पद होता है ए प्लस टेन डी, तो ए कितना है, ए है माइनस का तीन और डी कितना है पांच बटे दो, दो पंजे दस कैंसिल, पचम पच्चीस और पच्चीस में से तीन गए तो बचेगा हमारा बाईस, तो आपका इसका आंसर होगा कितना, बाईस आंसर आएगा इसका। तो तीसरे वाले का आंसर हमारा हो गया बाईस। अगला फिर ऐसा ही है, उन्होंने पूछा है तीन नौ तीन छह नौ का कौन सा पद सत्तावीस है। देखो यहाँ पे क्रम दे रखा है। अब जैसे ये तो सवाल बड़ा ग-, बहुत बढ़िया है, इसका मौखिक भी बोल सकता हूं मैं, क्योंकि तीन का पहाड़ा है और सत्ताईस कौन सा पद होगा, नौवां पद होगा, क्योंकि हमको तीन का पहाड़ा याद है और सत्ताईस कब आता है, नौ बार में आता है, तो तीन नंबर सत्ताईस, इसलिए दिमाग नहीं लगाना है, सीधा नौवां पद हो जाएगा तीन नंबर सत्ताईस। अगले में पूछा उसने पांच, पांच बटे दो जीरो, पांच बटे दो का ग्यारहवां पद है, ग्यारहवां पद कौन सा होगा। तो अभी हाल मैंने आपको बताया था ग्यारहवां पद मतलब दस डी करके निकालना पड़ेगा, तो इसका भी निकाल लेते हैं हम। ए बराबर है आपका माइनस पांच और डी होगा माइनस पांच बटे दो माइनस माइनस पांच, तो पांच दूनी दस बटे दो, तो ये आ जाएगा आपका डी भी आ जाएगा पांच बटे दो और ए आ गया माइनस का पांच। और हमारा फॉर्मूला क्या होता है, ए प्लस टेन डी, क्योंकि ग्यारहवां पद निकालना है तो आपका हो जाएगा पांच और माइनस का पांच, सॉरी माइनस पांच और फिर लिखना है टेन डी, तो ten into five upon two, वही तो यहाँ पे हो जाएगा पच्चीस माइनस पांच, आंसर आ जाएगा हमारा बीस। फॉर्मूला वही लगा रहे हैं, तरीका वही यूज कर रहे हैं जो इसके पहले वाले में यूज करा था। तो हमारा आंसर कितना हो जाएगा इसका, पांचवे का आंसर आ जाएगा बी, बीस। तो आपको मैंने ये वाले लगभग सभी सवाल सॉल्व करके बताए, सिर्फ इसमें नहीं बताया क्योंकि इसका आंसर नौवा है और यहां से पकड़ में आ रहा था कि तीन नमा सत्ताईस होता है, इसलिए इसका आंसर नौवा हो गया। फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। थोड़ा वीडियो लंबा जरूर हो रहा है पर धैर्यता बनाए रखो, ध्यान से पढ़ो, गणित है, बहुत आनंद आएंगे। Chawda sir का लेक्चर आप देखते रहिए और स्क्रीनशॉट लेते रहिए। तो रिक्त स्थान में उन्होंने दिया है कि समांतर श्रेणी three by two, one by two, minus one by two और माइनस थ्री बाई टू में सर्वांतर है। उनको सर्वांतर बताना था और मैंने आपको बता रखा है कि सर्वांतर कैसे बताते हैं। सर्वांतर बताते हैं दूसरे में से पहला घटा दो, मतलब एक बटे दो में से तीन बटे दो घटा दो, तो क्या हो जाएगा दो, वन माइनस थ्री माइनस दो बटे दो तो आ जाएगा माइनस का वन, मतलब इसका सर्वांतर कितना आएगा, माइनस वन आएगा। कितना आएगा इसका सर्वांतर, माइनस वन। इसके बाद अगला देखते हैं, दूसरा इसका है, उन्होंने दे रखा है यदि समांतर श्रेणी का एनवा पद three n plus three plus two n हो तब श्रेणी का प्रथम पद क्या होगा। देखिए जब भी ऐसा कोई कंफ्यूजन पैदा हो ना तो इस एन की जगह वन लिख लो, अगर प्रथम पद लिखा है तो उसने एन की जगह वन लिख लो, प्रथम पद मतलब वन, द्वितीय पद मतलब दो, तृतीय पद मतलब तीन, ऐसे लिखा जाता है। तो इसको प्रथम पद को वन मान लो, तो दो का एक में गुणा करेंगे तो दो एकम दो और तीन कितना हो जाएगा पांच, तो इसका प्रथम पद कितना होगा पांच होगा। उसके बाद हमें दे रखा है, उसने पूछा ये समांतर श्रेणी है या नहीं है, दो माइनस दो माइनस दो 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 माइनस दो ऐसे दे रखी है, समांतर श्रेणी है कि नहीं। तो देखिए समांतर श्रेणी कैसे पता करते हैं कि है या नहीं है, क्योंकि आप लोग सब मुझसे तो पढ़े हुए है नहीं, इसलिए मैं आपको बता देता हूं कि समांतर श्रेणी को पता करने के लिए हमको इसके सर्वांतर बराबर करने पड़ते हैं। सर्वांतर बराबर मतलब ए टू में से A three, sorry A A two में से ए वन और ए थ्री में से ए टू घटा के देख लो, अगर ये दोनों बराबर है तो ये समांतर श्रेणी है। दो, दो माइनस दो और माइनस दो माइनस दो, तो ये तो हो रहा है चार माइनस का और ये हो रहा है प्लस का चार। प्लस का चार माइनस के चार के बराबर नहीं होता है और बराबर नहीं हो रहा है, आपका सर्वांतर बराबर नहीं आ रहा है, तो ये समांतर श्रेणी नहीं है। तो ये पहला वाला हमारा हो जाता असत्य, क्योंकि ये समांतर श्रेणी नहीं है। समांतर श्रेणी बराबर लाने के लिए, सॉरी समांतर श्रेणी लाने के लिए इसके सर्वांतरों का बराबर होना जरूरी है। उसने पूछा है क्या एबीसी एपी है, तब बी बराबर ए प्लस सी बटे दो होता है, बिल्कुल होता है। अगर तीन पद एपी में होते हैं, समांतर श्रेणी में होते हैं, तो पहले और तीसरे पदों का योग का आधा दूसरे पद के योग के बराबर होता है, तो वो सत्य है।
अगला दे रखा उसने आठ, छह और चार का छठवा पद माइनस दो है तो देखिए छठा पद निकाल के बताना पड़ेगा तो मैं आप लोगों को छठा पद निकाल के बता देता हूं। तो देखिए छठा पद कैसे निकलेगा, ए बराबर आठ और डी बराबर हमने द्वितीय में से प्रथम पद घटाया तो माइनस का दो आया, डी बराबर माइनस दो। और छठा पद क्या होता है, ए प्लस पांच डी होता है, तो ए प्लस पांच डी क्या हो जाएगा, आठ प्लस पांच गुणित माइनस दो, तो हो जाएगा दस माइनस आठ और आंसर आ रहा है माइनस दो, दस माइनस आठ और आंसर आ रहा है माइनस का दो। अब दस माइनस आठ आंसर आ रहा है माइनस का दो, उसने बोला क्या माइनस दो है, तो बिल्कुल है, माइनस दो आंसर आ रहा है हमारा। उन्होंने पूछा था छठा पद क्या है, माइनस दो है, तो हम लिख देंगे इसको भी सत्य। अगला उसने पूछा है कि 21, 18, 15 का कौन सा पद माइनस इक्यासी है, सॉरी उसके पहले ये तो सवाल है पांचवा, मैं ये वाला क्वेश्चन पढ़ना है। टू सेवन ट्वेल्व के दस पद का मान, दसवें पद का मान। देखिए सारे क्वेश्चन वही है, मैं जो आपको फॉर्मूला बता रहा हूं बस उसी फॉर्मूले के अकॉर्डिंग लिख लेंगे। इसमें भी आप ए पढ़ लेते हैं, ए बराबर इसका है दो और डी हो जाएगा सात माइनस दो, ए बराबर दो डी बराबर हो जाएगा सात माइनस दो मतलब पांच। कौन सा पद निकालना है, दसवां पद निकालना है। दसवां पद होता है A plus nine D, A plus nine D क्या हो जाएगा, A plus nine D, A है हमारा दो और nine D, nine into five, नौ पंजे पैंतालीस, पैंतालीस और दो सैतालीस, तो इसका जो दसवां पद होगा वो कितना होगा, फोर्टी सेवन होगा। इसका दसवां पद निकाल के मैंने आपको बता दिया है कितना हो जाएगा, इसका दसवां पद फोर्टी सेवन हो जाएगा। अगले में पूछा उसने कि चार छह आठ में चालीस में पदों की संख्या, थोड़ा सा इस पे ध्यान देना। चार छह आठ मतलब प्रथम पद हो गया ए बराबर चार और डी हो गया छह माइनस चार मतलब दो, और अंतिम पद, अंतिम पद मतलब उसने दे रखा है, हमको दे रखा है एन, एस एन बोल सकते हैं या ए एन बोल सकते हैं अंतिम पद को, ए एन दे रखा है उन्होंने चालीस और एन का मान याद करना है। उन्होंने बोला क्या है कि पदों की संख्या बतलाइए। देखिए एक वाक्य का उत्तर है, पर ये एक वाक्य इतना सरल नहीं है जितना सरल तरीके से उन्होंने एक लाइन में पूछ लिया है, इतना सरल यह ऑब्जेक्टिव है नहीं। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमको एक फॉर्मूला लगाना पड़ता है। अंतिम पद का ए एन बराबर A plus N minus one into D. तो हमारा ये हो गया चालीस, ए है चार, एन ज्ञात करना है और डी है दो, तो चालीस चार प्लस दो एन माइनस दो, दो में से ये गए तो यहां पे बच जाएगा दो प्लस दो एन चालीस, चालीस में से ये दो जाएंगे तो बचेगा दो एन, तो ये बचेगा हमारा अड़तीस, दो एन, और एन बराबर हो जाएगा हमारा अड़तीस बटे दो, तो एन बराबर आ जाएगा हमारा उन्नीस। एन का मान हमारा उन्नीस हो जाएगा तो इसका जो क्वेश्चन का हल है वो क्या होगा हमारा? उन्नीस होगा। तो ये वाला जो आंसर होगा वो कितना हो जाएगा? उन्नीस हो जाएगा। और इसी के साथ आपके रिक्त स्थान, सत्य सत्य और एक वाक्य में उत्तर तीनों मैंने आप लोगों को समझा दिए हैं। पार्ट पांच में मुझे समझाना ज्यादा पड़ा क्योंकि इसमें एक एक सवाल को सॉल्व करना पड़ा है। आप लोगों के लिए बहुत मेहनत की है। पंद्रह मिनट के लगभग हमारा चौदह मिनट के लगभग वीडियो बन चुका है। तो इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। आप लोगों ने अभी तक अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो यार। आगे बहुत वीडियो आने वाले हैं, सारे सब्जेक्ट के आने वाले हैं। फटाफट आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।